नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं spu update YouTube channel. बिना मास्क के मुंबई लोकल ट्रेन में यात्रा। जी हां दोस्तों, मुंबई में कोरोना नियंत्रण में आ गया है, लेकिन कोविड से सुरक्षा को लेकर लोगों की लापरवाही भी बढ़ रही है। स्वतंत्रता दिवस से मुंबई लोकल ट्रेन के दरवाजे शर्तों के अनुसार आम लोगों के लिए खोल दिए गए हैं। इसी के साथ ट्रेनों और रेल परिसर में बिना मास्क वाले यात्रियों की संख्या भी बढ़ रही है। कोरोना की दूसरी लहर शांत होने के साथ अब लोकल और अन्य सार्वजनिक स्थानों पर भी भीड़ बढ़ गई है। दोस्तों, तीसरी लहर के आशंका के चलते यात्रियों से सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पहनने आदि की अपील के बावजूद काफ़ी लोग अभी भी बिना मास्क पहने यात्रा कर रहे हैं। पश्चिम और मध्य रेलवे के लोकल स्टेशनों पर बीएमसी की मदद से रोजाना 70 से 80 बिना मास्क वालों को पकड़ा जा रहा है। दोस्तों, आप सभी को बता दें, वेस्टर्न रेलवे पर अगस्त माह में अब तक 1400 से ज्यादा बिना मास्क वाले यात्रियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। बताया गया कि बीएमसी की मदद से पश्चिम रेलवे पर अब तक लगभग 28 लाख रुपए का जुर्माना वसूला गया है, जबकि मध्य रेलवे पर अब तक चौबीस दशमलव पाँच जीरो लाख रुपए का ज़्यादा जुर्माना वसूला गया है। कोरोना के घटते मामलों को देखते हुए फिर लोग लापरवाह हो गए हैं। वहीं दोस्तों, बीएमसी का कहना है कि लोकल ट्रेन में कई यात्री मास्क पहनने का दिखावा करते हैं। बड़ी संख्या में यात्री नाक मुंह खोलकर ही यात्रा कर रहे हैं। 15 अगस्त के बाद लोकल में भीड़ बढ़ने पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं कर रहे हैं। लोकल ट्रेनों और स्टेशनों पर लगातार कोविड प्रोटोकॉल के पालन को लेकर अपील किया जा रहा है। बिना मास्क वालों से दो सौ रुपये जुर्माना भी वसूला जा रहा है। टिकट चेकिंग स्टाफ को भी जुर्माना लगाने का अधिकार दिया गया है। इसके बावजूद भी विदाउट मास्क लोग यात्रा कर रहे हैं। पिछले एक सप्ताह से यह संख्या ज़्यादा बढ़ गई है। तो दोस्तों, सावधानी बरतें, मास्क लगाएं और फाइन देने से बचें। आप सभी को बता दो, एक डोज वाले को भी मुंबई लोकल ट्रेन में महीने के अंत में अनुमति मिल जाएगी। दोस्तों, कमेंट करके बताना जो लोग फाइन मारते हैं मास्क न पहनने पर, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे। दोस्तों, मुंबई लोकल ट्रेन और Maharashtra मुंबई की सभी ताज़ा खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें। Thank you.